चलिए दोस्तों, लेकर आ चुके हैं आप सभी के बीच इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2022 वालों के लिए हिंदी 100 मार्क्स लैंग्वेज पेपर का दोस्तों आईएससी और आईकॉम वालों के लिए जो भी छात्र 8 फरवरी को एग्जाम देने वाले उन सभी छात्रों के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन आप सभी को डायरेक्ट देखने को मिलेंगे क्योंकि ये सारे बिहार बोर्ड के द्वारा जारी ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर है। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। ये सेट कोड नंबर ए है दोस्तों, इसी तरीके से आप लोग को जे तक मिलेंगे, ए से लेकर जे तक टोटल 10 सेटों में सभी का क्वेश्चन सेम ही रहता है। ठीक है ना, तो चलिए दोस्तों हम लोग एक एक क्वेश्चन को देखते हैं। जो भी छात्र अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए और टेलीग्राम पर जुड़ जाइए दोस्तों। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे क्योंकि वहीं पर आप लोग को Viral Question Paper और आंसर की देखने को मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों, एक एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर लास्ट तक जोर।
तो फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे कि बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है। तो बालकृष्ण भट्ट की जो रचना बातचीत है आप लोग का चैप्टर, उसका क्या है, एक प्रकार का एकांकी है, कहानी है, यात्रा स्मरण है या ललित निबंध है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, ललित निबंध। तो आप लोग के आने वाले एग्जाम 8 तारीख के लिए काफ़ी सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऑफिशियल मॉडल सेट पे क्वेश्चन है, तो आप लोग अच्छे से इसको रट ही लीजिएगा तब जाइएगा एग्जाम देने के लिए, क्योंकि most of the question VVI और इसी से क्वेश्चन आएगा, hundred percent, hundred and ten percent guarantee है। तो चलिए देखिए पहला सेकंड क्वेश्चन हम लोग देख लिए। दूसरा क्वेश्चन क्या है, 2 नंबर क्वेश्चन है कि प्राकृतिक वर्णन से संबंधित कविता है। तो गांव का घर, उषा, साकेत या हार जीत। प्राकृतिक वर्णन से संबंधित जो कविता है वो क्या चीज़ से संबंधित है, उषा से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड नंबर, अर्धनारीश्वर का भी किस विधा से संबंध है। अर्धनारीश्वर जो आप लोग का चैप्टर है वो किस विधा से, यानी निबंध से, कहानी से, एकांकी से या व्यंग से। तो ये जो संबंध है एक प्रकार का क्या है, निबंध है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, four number. Four number question है, प्रगीत और समाज किन की रचना है। तो प्रगीत और समाज जो रचना है वह नामवर सिंह का रचना है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 5 नंबर, रोज शीर्षक कहानी के लेखक कौन है। रोज शीर्षक कहानी के जो लेखक है वह अज्ञेय जी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो अच्छे से ऑप्शन देखना है और सही से एग्जाम में लगा के आना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 6 नंबर कि इनमें से कौन सी रचना प्रसाद जी की नहीं है। तो देखिए क्वेश्चन को गौर से पढ़ेंगे, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, नहीं है। तो देखिए कौन सा नहीं, यहाँ पे 4 ऑप्शन दिया हुआ है, देवदासी, कामिनी, झरना, आंसू। तो ये प्रसाद जी का जो रचना है वह किसका नहीं है, तो झरना नहीं है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या है, सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 7 नंबर, प्रोफेसर चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी का नाम है। तो प्रोफेसर चंद्रधर गुलारी गुलेरी जो थे आप लोग के वो चैप्टर का वो कौन सी कहानी का रचनाकार है। तो यह है उसने कहा था। तो उसने कहा था का लेखक कौन है, प्रोफेसर चंद्रधारी चंद्र शर्मा गुलेरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर, श्री कृष्ण ने किस पर आक्रमण किया था? तो श्री कृष्ण किस पर आक्रमण किया था? कंस पर आक्रमण किया था, अपने मामा कंस पर आक्रमण किया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है नाइन नंबर, निम्नलिखित में से कौन से रचनाकार बिहार के हैं? तो इसमें से बिहार के रचनाकार कौन है? तो रामधारी सिंह दिनकर जो है सो वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? बिहार से बिलोंग करते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन नंबर, तुलसीदास अपना पेट कैसे भरते थे? यानी कविता करके, कथा वाचन से, या राम कथा गाकर, या राम श्री राम का नाम लेकर। तो तुलसीदास जो थे वह राम श्री राम का नाम लेकर अपना पेट भरते थे। इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एलेवन नंबर, शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? तो शिक्षा शिक्षक निबंध के जो निबंधकार है वो क्या है? जैसे कृष्ण मूर्ति है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर, गांव का घर कविता के कवि है। तो गांव का घर जो कविता है वो किसके द्वारा लिखा गया है? ज्ञानद्रपति के द्वारा लिखा है। इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या है? ए है। तो सारे क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन नंबर कि ओ सदानीरा शीर्षक में किस महापुरुष की रच चर्चा है? तो ओ सदानीरा शीर्षक में यानी बाल गंगाधर तिलक का, महात्मा गांधी का, मदन मोहन मालवीय का या चंद्रशेखर आजाद का। तो ये जो है ये किसकी रचना? महात्मा गांधी के बारे में कहा गया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या है? बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर, भगवान श्री कृष्ण किस कवि के पूज्य थे? तो भगवान श्री कृष्ण जो थे वह सूरदास के पूज्य थे। तो इसका राइट आंसर क्या है? डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे, जूठन शीर्षक की विधा क्या है? तो जूठन चैप्टर है उसका शीर्षक का विधा क्या है? एक प्रकार का एक क्या है? कहानी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर, जयशंकर प्रसाद की श्रेष्ठ कृति है। जयशंकर प्रसाद की श्रेष्ठ कृति क्या है? कामिनी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटीन नंबर, निम्नांकित में से कौन अज्ञेय का उपन्यास नहीं है? तो यहाँ पे फिर से अगेन आ गया नहीं है, तो इसको अच्छे से याद कर लेंगे कि नहीं है तो कौन सा नहीं है? त्रिवेणी नहीं है। तो होगा क्या क्या अपने अपने अजनबी नदी के द्वीप शेखर एक जीवन। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या है? डी है, क्योंकि यहाँ पे क्या पूछ रहा था? नहीं है। ठीक है, तो आराम से एक एक क्वेश्चन करके अच्छे से पढ़ना है और समझ करके जाना है ताकि एग्जाम में एक भी गलती ना हो और टोटल आप लोग क्वेश्चन सही सही बना के आइएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन नंबर, मुक्तिबोध का जन्म हुआ था। तो कहाँ पे हुआ था मुक्तिबोध का? रामगढ़ में, भोपाल में, सेहपुर में या वाराणसी में। तो मुक्तिबोध का जो जन्म हुआ था वह हुआ था सेहपुर में। तो इसका राइट आंसर क्या है? सी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं उन्नीस नंबर, मालती किस शीर्षक की पात्रा है? तो मालती के द्वारा क्या लिखा गया? रोज की। तो इसका राइट आंसर क्या है? ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, सुभद्रा कुमारी चौहान की मृत्यु का कारण था, यानी किस कारण से सुभद्रा कुमारी चौहान का मृत्यु हो गया था? तो एक प्रकार के कार दुर्घटना में उसका मृत्यु हो गया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन नंबर, रजनीश का संधि विच्छेद क्या है? हिंदी व्याकरण का क्वेश्चन है। तो रजनीश का संधि विच्छेद क्या है? रजनी जोड़ ईश। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या है? बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर, पावन का संधि विच्छेद है। तो पावन का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? पौजोड़ अन। और इस काफ़ी VVI question है, तो इसको अच्छे से याद करके तब जाना है एग्जाम देने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री नंबर, सत्कार का संधि विच्छेद है। तो सत्कार का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? सतजोड़ कार। तो इसका राइट आंसर क्या है? बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर, विद्यालय का संधि विच्छेद क्या है? तो विद्यालय का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? विद्याजोड़ आलय। इसका राइट आंसर क्या है? ए है। तो देखिए यहाँ पे ये दो ऑप्शन सेम, देखिए विद्याजोड़ अलय, तो इसको नहीं क्या है? विद्याजोड़ आलय, तो ये होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो अच्छे से देखना है, क्वेश्चन को समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव नंबर, दिनेश का संधि विच्छेद है। दिनेश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? दिन जोड़ ईश। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नंबर, आगमन में कौन सा उपसर्ग है? इस सारा हिंदी व्याकरण का क्वेश्चन है। तो आगमन में कौन सा उपसर्ग है? आ उपसर्ग है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या है? बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर, पूर्णिमा में कौन सा प्रत्यय है? ये प्रत्यय से लिया गया क्वेश्चन है। तो पूर्णिमा में कौन सा प्रत्यय है? इमा प्रत्यय है। तो इसका राइट आंसर क्या है? बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट नंबर, जलज कौन सा समास है? जलज कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन नंबर, देवालय कौन सा समास है? देवालय कौन सा समास है? ये तत्पुरुष समास है, ये समास से लिया गया क्वेश्चन है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर कि लंबोदर कौन सा समास है? लंबोदर कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन नंबर, रात दिन कौन सा समास है? रात दिन जो है वह द्वंद्व समास है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू नंबर, प्रतिदिन कौन सा समास है? प्रतिदिन अव्ययीभाव समास है। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर, आग का पर्यायवाची शब्द है। तो आग का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? अग्नि। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर, ईश्वर का पर्यायवाची शब्द है। तो ईश्वर का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? परमात्मा, यानी ईश्वर को देवता भी कहते हैं, परमात्मा भी कहते हैं और ईश्वर भी कहते हैं। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या है? बी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव नंबर, अंधकार का विलोम है। तो विलोम का मतलब क्या होता है? उल्टा, अपोजिट। तो विलोम शब्द का क्या हो जाएगा? अंधकार का क्या होगा? प्रकाश। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। जो भी बच्चे नए हैं तो जल्दी से स्टार के स्टडी पॉइंट से जुड़ जाइए और जल्दी जल्दी लाइक करके शेयर कर दीजिएगा आगे अपने फ्रेंड में, ताकि सारे कोई आठ तारीख के एग्जाम को बेहतर से बेहतर बना के आना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर, अदेह का विलोम है। तो अदेह का विलोम क्या हो जाएगा? सदेह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर, गोरा का विलोम है। तो गोरा का विलोम क्या होगा? आप लोग को भी पता है कि गोरा को क्या हो जाएगा? काला हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर, ठंड का विलोम क्या है? और ठंड का विलोम क्या होगा? गर्म होगा। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन नंबर, दिवाकर का विलोम है। तो दिवाकर का विलोम क्या हो जाएगा? निशाकर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नंबर, साधारण का विपरीतार्थक शब्द है। साधारण का विपरीतार्थक क्या है? असाधारण। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन नंबर, जिसका आचरण अच्छा है के लिए एक शब्द है, यानी जिसका आचरण अच्छा है तो उसके लिए, यानी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, तो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर फोर्टी वन का हो जाएगा सदाचारी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे फोर्टी टू नंबर, जिसके पास धन न हो के लिए एक शब्द है। तो जिसके पास धन नहीं हो तो वो क्या हो जाएगा? निर्धन। तो इसका राइट आंसर क्या है? ए है। तो इस प्रकार से समझ समझ के सारा क्वेश्चन को सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री नंबर, घोड़ा बेचकर सोना मुहावरा का अर्थ है, यानी घोड़ा बेचकर सोना, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? निश्चिंत होना। जैसे कि परीक्षा खत्म होते ही विद्यार्थी क्या करता है? घोड़ा बेच करके थोड़ा दिन के लिए सो जाता है और रिजल्ट का वेट करने लगता है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, कुछ आगे की पढ़ाई करनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर नंबर, चैन की बंसी बजाना मुहावरा का अर्थ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुखी रहना। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव नंबर, राई का पहाड़ बनाना मुहावरा का अर्थ है, यानी राई का पहाड़ बनाना, तो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, छोटी बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना। इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर, हाथ पांव मारना मुहावरा का अर्थ है। तो हाथ पांव मारना मुहावरा का क्या अर्थ हो जाएगा? प्रयास करना। तो इसका राइट आंसर क्या है? ए है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है forty eight sorry forty seven number, हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ है। तो हवा से बातें करना मुहावरा का क्या हो जाएगा? बहुत तरक्की करना। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट नंबर, धर्म का विशेषण है। तो जिसकी विशेषता बताई जाए तो वो क्या हो जाता है? विशेषण। तो धर्म का विशेषण क्या हो जाएगा? धार्मिक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? धर्म से क्या याद रखेंगे? धार्मिक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नाइन नंबर, राष्ट्र का विशेषण है। तो राष्ट्र का विशेषण क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय। तो इसका राइट आंसर राष्ट्र से राष्ट्रीय याद रखना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर, चरित्र का विशेषण क्या है? तो चरित्र का विशेषण क्या हो जाएगा? चारित्रिक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से हम लोग कितना क्वेश्चन, फिफ्टी क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर चुके हैं, जो कि आप लोग के एग्जाम के लिए आठ तारीख के लिए बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जितना क्वेश्चन है सारे को आप लोग एकदम रट के ही जाइएगा, क्योंकि आने वाले हैं आठ तारीख को और शायद लास्ट एग्जाम है उस दिन आप लोग का। तो अच्छे से अच्छे मार्क्स लेकर के आना है लास्ट एग्जाम, तो अंत भला तो सब भला। इसीलिए जो भी बच्चे नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए स्टार के स्टडी पॉइंट डॉट कॉम को, और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलते रहेगा समय से पहले, एग्जाम से पहले। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसी तरह से बहुत सारा वीडियो लेकर के आएंगे, क्योंकि एग्ज़ाम आप लोग का आठ तारीख है, दो दिन समय है, अच्छे से मेहनत से तैयारी कीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, okay, bye bye.